टीकमगढ़ कांग्रेस पदाधिकारियों के नेतृत्व में राज्यपाल के नाम एडीएम को ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन सौंपते हुए बताया कि सागर जिले के खुरई विधानसभा में कांग्रेस अरुणोदय चौबे, पूर्व विधायक, उपाध्यक्ष मध्यप्रदेश कांग्रेस कमेटी के कांग्रेस पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं ने प्रशासन को ज्ञापन देने के लिए एकत्रित हुए थे। तभी भाजपा कार्यकर्ता भी ज्ञापन के लिए एकत्रित हुए थे। कार्यकर्ताओं ने पथराव किया, जिसमें बातचीत के माध्यम से अरुणोदय चौबे के द्वारा कहा कि दिल भले ही अलग अलग है पर हम भाई भाई हैं, कृपया शांति बनाए रखें। किंतु भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनकी एक नहीं सुनी और पत्थरबाजी करना प्रारंभ कर दिया, जिसके चलते पुलिस प्रशासन ने केवल कांग्रेस पर ही मामला दर्ज किया है, जो कि गलत है। कार्यकर्ताओं ने राज्यपाल के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपते हुए शीघ्र ही सागर जिले की खुरई विधानसभा के कांग्रेस पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं पर दर्ज मुकदमों को वापस लेने की मांग की गई।
देखो, खुरई में कांग्रेस के लोग ज्ञापन देने के लिए गए थे विधिवत परमिशन लेके। वहाँ भारतीय जनता पार्टी के लोग बिना परमिशन के आ गए और उन्होंने वहाँ उपद्रव शुरू कर दिया। पुलिस को जो है भारतीय जनता पार्टी के लोगों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन उनने कांग्रेस के लोगों के खिलाफ कार्रवाई की। ये तानाशाही रवैया है। अगर हम विद परमिशन जो है यहाँ पे उपस्थित हैं, ऐसे में अगर भारतीय जनता पार्टी के लोग उत्पात करें तो उनको रोकने की कार्रवाई करनी चाहिए, ना कि हम लोगों को। और लाठीचार्ज होना था भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को। ऊपर से भूपेन्द्र ठाकुर जो मंत्री हैं मध्यप्रदेश शासन के, वो धमकी दे रहे हैं कि अगर हम 5 साल तक हम लोग विचार लें तो 5 साल में कांग्रेसियों की चाल बदल जाएगी। कांग्रेस ने 70-72 साल तक राजनीति करी है और इस देश पर राज किया है। अगर कांग्रेस चाहती तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों की चाल बदल जाती। कांग्रेस के लोगों की चाल बदलने के लिए बहुत बड़ी औकात चाहिए उन्हें। हम लोग जो है संघर्ष करेंगे और गांधीवादी तरीके से अपनी बात रखेंगे। इसी संबंध में आज हमने ज्ञापन दिया कि उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
धन्यवाद।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।